आज है फोर तो पप्रिल और आज की एक और वीडियो में हम बात करने वाले एन भी सी सी इंडिया लिमिटेड के बारे में 35 रुपे पे ये शेयर ट्रेड कर रहा है कंपनी कंट्रक्शन का काम करती है शरकारी कंपनी है एक और काफी दिनों से ये शेयर एक बहुत ही उतार पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन में हिट कीजिए क्योंकि फ्यूचर में ऐसे बहुत सारे जो न्यूज है वीडियो से हम आपके लिए लाते देंगे तो चलिए शुरू करते हैं पिछले एक महने के बात करी करें तो सेयर जहां भी है जहां था वही है क्योंकि इसमें हमने एक बहुत बड़ी गिरावट देखी है 37-38 रुपी से ये सेयर आ करके 31 रुपिये पे था है मतलब काफी ज़्यादा गिरावट है और हाँ पिछले एक दो दिन से ये बॉल्स बैक कर रहा है ये अलग बात है लेकिन इसमें हमें बहु करूंगा 10% के गिरावट है लेकिन सेयर बहुत ही और इवन तरीके से ट्रेड करता है 40 रुपे से साल की सुरुवात किया था और उसके बाद इसने लगबग 30 रुपे के नीचे आया फिर इसने 35 रुपे का हाय फिर 30 रुपे लगबग आया और फिर पुराना लेवल 40 और उभर के सामने आ रहा है एन बी सी सी इंडिया लिमिटेड रिसीब और ऑपारेश 448 करोड तो एक 448 रुपे का बहुत चार सो और तालिस करोड का माप किजिएगा एक बहुत बड़ी और इनको रिसीब होते वे दिखाए दे रहा है तो सरकारी कंपनी है कंट्रक्शन कं तो गवर्मेंट के तरफ से इनको एक ओर्डर मिला हुए एन बी सी इंडिया लिमिटेड है रिसीब और वन कंट्रक्शन ऑफ बॉर्डर एंड रोड बिट्विन बीपी नंबर 2350 बीपी नंबर 2364 लेंथ 88.58 किलोमेटर इन दे स्टेट अफ मिजोरम एलों इंडो बंगला देश बॉर्डर आई बीबी फ्रॉम डिपार्टमेंट और बॉर्डर मेनेजमेंट बीएम डिवीजन मिनिस्ट्री ऑफ हॉम अफेर्यस गवर्मेंट अफ इंडिया और चार्स और तालिस करोड बड़ यहां पर हंड्रेड पर्शन रिकमेंडेशन जो मनी कंट्रों को यू से तालिस पैसे का और उससे पहले चौदा पैसे का अब देखने को यह रहता कि दोजर ताइस में डिवीडेंट किता पे करता है बट मेरी जो एक्सपीरियंस के साब से में बोलता हूं यह पचास पैसे का ज्यादा का डिवीडेंट पे नहीं कर पाएगी इसी के लंसम में हो सकता है क्योंकि जादा कोई लंबी चौड़ी उच्छाल स्टोक में देखने को नहीं मिला है और जब स्टोक में तेजी आती है तभी डिवीडेंट कंपनिया जादा प्रवाइड कर आती है ठीकर रेवेन्यू के जो करेंट क्वार्टर है उससे दो क्वार्टर एक क्वा बात करो तो प्रोफिट में बहुत बड़ी उतार चड़ाओ देखने को मिला है जो लॉस आयता छे करोड का उसके बाद सिद्धा पंचानवे करोड का प्रोफिट उसके बाद लगभग सतर करोड रुपे का प्रोफिट तो यह बहुत ही और इवेन तरीके से हो रहा है और दे रहें आपको पर मोटर होल्डिंगे मा box करूँग जो पर मोटर होलड इंगो 61.75 पर पर सेंट अचेपर होलडिंग है काम अगर मैं कमपनी के डिसकस करूँ को काम क्या करती कमपनी तो कमपनी पहली करती है जो सरकारी बिल्डिंग्स होती है उनको रिनिवेशन कंट्रक्शन उनके रख रखा और हाईवेस रोड्स वेगरा और ऐसे भी बहुत सारे गुवर्मेंट प्रोजेक्ट में कमपनी काम कर अब करती है एक सारकारी कमपनी है लेकिन बहुत सारे ऐसे न्यूज आ रहे हैं कि गोवर्मेंट बहुत सारे जो बैंक अभी एक आपसी बैंक का एक आया था कि उसको प्राइविट प्राइविट आजिएशन कर दिया जाएगा और अभी इस जो कमपनी है यह इस कमपनी का बहुत सारे न्यूज आई थी कि और भी बहुत सारी कमपनिया है उस कमपनियों को भी यह प्राइविट आजिएशन किया जा सकता है अभी तो इलेक्शन आने वाले हैं नेक्स्ट यह ट्वैटी ट्वैटिफॉर में बट अभी इलेक्शन के टाइम तो नहीं होगा लेकिन ह जहां तक यह बात है उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है क्योंकि वो सारे चीज़ा के लिए बहुत सारा प्रोसेस होगा उसके बाद हो तो उसके बाते बात के करेंगे लेकिन अगर मैं यहापर फ्रेश बाइंग की बात करूं पिछले पांच साल की मैं बहुत लंबी गिरावट में है इसलिए मैं कहता हूं कि अगर इसमें तेजी आएगी तो इसमें गिरावट भी हो सकता है तो आपके जो बाइंग हो वह बहुत ही स्टाटेजिक तरीके से होनी चाहिए इसमें तेजी भी आता तो गिरावट भी देखने को इसमें मिलेगा तो म निदे वह तो जो जो लेबल है वह चार्ट के नुसर बहुत ज्यादा हो जाते हैं कई कही नहीं दोनों बीच जो है उपर जाने के बाद स्टोक नीचे आता है फिर उपर जाने के बाद नीचे आता है तो यह जो चीजे हैं यह दोनों चीजे वह बहुत ज्यादा माइने रखते हैं यह जो लेबल जिनके बार में बात कर रहा हूं जो जहां तक है प्रॉफिट बुकिंग की तो अगर यह स्टोक जाता है 40 दिख सकता हो जिसे आपको एक रेली मिल सकती तो अगर आप 30 रुपे खरीते हो और तो आपको एक बहुत अच्छा खासा सौट्टा में 40 रुपिश के आसपस आप बिक्वाली करके प्रॉफिट बुक कर सकते हो दिखे जो ओर्डर्स इनको मिले हैं मैं मानता हूं बिलकुल इनको ओर्डर्स मिले हैं चारहजार चारसो करोड़ पांसो करोड़ कर जो भी इनका ओर्डर है लेकिन वह उतने भी बड़ी बात नहीं कि जो एक जटके में पंदरा पर्शेंट बहुत माइने लगता है तो इस इसी हिसाफ से मैं कहूंगा कि यह जो तेजी आई पंदरा प पंदरा परसेंट बढ़िया तो इसमें आपको आगे बिक वाली देख सकती है अगर आप सोच रहें तो इसलिए मैं कह रहा हूं किसे फ्रेज बाइंग के लिए जल्दबाजी मत किजिए करेक्शन हो सकता करेक्शन के लिए बेट किजिए उसके बाद आप तीस रुपे का आप यहां पर इसके जो प्रॉफिट है वह थोड़े और इवेंट तरीके से कुछ ठीक ठाक नहीं लगे मुझे इसलिए मैंने लॉंग टर्म के बाते करेंगे लेकिन अगर आप इसमें बाइंग किये हुए होल्डिंग किये हुए तो आपको 4042 रुपीस पे अगर 40 रुप है यह हलाकि सरकारी कंपणी नहीं यह प्राइविट कंपणी है एंसी लिमिटेड में राके जी का बहुत बड़ा है होल्डिंग था और अभी भी है तो अगर आप चाहते कि मैं एंसी सी पे भी जो फंडामेंटल एंसी से उसकी वीडियो बनाओ तो आप मुझे कमेंट बोक कीजे धन्यवाद